ओके, हाँ, इनका क्वेश्चन ये था कि दो आइडेंटिकल सॉलिड पीस हैं, एक gold का है एक silver का है। दोनों को जब हमने water में इमर्ज किया तो दोनों का वेट इक्वल आ रहा था। यस, अगर उन्हें हम एयर पर वेट करेंगे तो आप बताइए कि इन चारों में से क्या आंसर सही होने वाला है। क्या जो gold पीस है वो ज़्यादा भारी होगा, silver पीस ज़्यादा भारी होगा, दोनों gold और silver इक्वल वेट के होंगे, या वेट इनका डिपेंड करेगा इनके मासेस पर, मतलब हमें नहीं पता। ये ऑप्शन बेसिकली ये कह रहा है। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिए। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारा gold है, gold को हम जी बोलेंगे और silver को हम एस बोलेंगे। क्वेश्चन से हमें क्या पता चलता है? क्वेश्चन से हमें ये पता चल रहा है कि जो डेंसिटी है gold की, gold की डेंसिटी ज़्यादा है। ब्रैकेट में अगर आप देख पा रहे हैं कि gold density is greater than silver, silver की डेंसिटी से। अब थोड़ा सा लॉजिक लगाइए इसमें ना, कुछ लोग एपरेंट वेट के सॉल्यूशन के थ्रू करेंगे, मैं उसे हटाकर कॉमन सेंस पर मैं बात कर रहा हूँ, राइट। तो देखिए अगर डेंसिटी बराबर है तो आपको पता है कि डेंसिटी क्या होती है, density is equals to mass upon volume, मतलब mass of gold upon volume of gold. और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ mass of silver upon volume of silver. Gold की डेंसिटी ज़्यादा है मतलब ये वाली वैल्यू ज़्यादा बड़ी होगी। अब देखो ऐसा किस कंडीशन में हो सकता है, हमें मास पता नहीं है। अगर हमें मास पता चल जाए किसका ज़्यादा है तो हमें पता चल जाएगा कि एयर में इसका वेट ज़्यादा होगा। लेकिन हमें इस इक्वेशन से क्या पता चल रहा है कि जो वेट, जो वॉल्यूम gold का है और जो वॉल्यूम silver का है, इसका मतलब अगर डेंसिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है मतलब जो gold का वॉल्यूम है वो कम होना चाहिए, यस, ये लेस होना चाहिए। तो silver का वॉल्यूम ऑटोमेटिक ज़्यादा हो गया, मोर हो गया। अब पानी के अंदर क्या होता है, अगर आपने बायोन्सी फोर्स पढ़ी हो तो पानी के अंदर हमने अगर gold इमर्ज किया और gold का वॉल्यूम कम है तो इस पर जो upthrust लगेगा, ये upthrust भी, ओके रिमेंबर दिस, ये upthrust भी हमारा वॉल्यूम कम है इसलिए upthrust भी कम लगना चाहिए, और silver का वॉल्यूम ज़्यादा है तो silver पर upthrust ज़्यादा लगना चाहिए। हम सिंपल इस पॉइंट को उठाते हैं। हमने ये देखा कि density is equals to mass upon volume है, तो हम एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन लेते हैं कि जो gold पर upthrust लग रहा है वो 10 यूनिट का लग रहा है, silver पर जो upthrust लग रहा है वो 20 यूनिट का लग रहा है। यस, क्योंकि वॉल्यूम gold का कम है, क्यों कम है? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है डेंसिटी के। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल मतलब डेंसिटी अगर ज़्यादा होगी तो वॉल्यूम कम होगा, ठीक है। और वॉल्यूम के बेस से हमने देखा कि upthrust लग रहा है, तो हमने एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले ली, कम या ज़्यादा ही हमें निकालना है कि upthrust जो gold पर लग रहा है वो 10 है और जो silver पर लग रहा है वो 20 है। अब ध्यान से आप सेकेंड इक्वेशन देखिए कि जो upthrust लग रहा है पानी के अंदर वो दोनों में बराबर है। यहाँ पर देख रहे हैं आप, एग्जिबिट इक्वल वेट। बेसिकली पानी के अंदर जो वेट होता है वो उसकी upward force, upward force cancel करती है। आपने देखा होगा जब आप पानी के अंदर उतरते हैं तो हल्का फील करते हैं, क्यों? वो अपरेंट वेट है, कुछ अपवर्ड फोर्स लग रहा है। तो हमने ये देखा कि gold में 10 लग रहा है और silver में 20 लग रहा है। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, अगर मैं डेंसिटी को इक्विवेलेंट करना चाहता हूँ, यस, अपवर्ड फोर्स के अकॉर्डिंग, तो मैं आपसे सिंपल एक बात कहता हूं कि अपवर्ड फोर्स आप निकालिए। अपवर्ड फोर्स निकालेंगे तो आपको ये पता है कि अगर इसका upward force, density is equals to mass upon volume, अगर इसका अपवर्ड फोर्स मैं 10 लेकर चलूं, मतलब मास अगर मैं इसका 10 लेकर चलूं तो मुझे इसकी डेंसिटी मिल जाएगी 1। मैं अभी पानी के अंदर की बात कर रहा हूं, ठीक है। यहां पर अगर मैं 20 रखूंगा तब मुझे ये वैल्यू 1 मिलेगी। तो आपको ये समझ आता है, ये पॉइंट क्लियर है कि कहीं ना कहीं जो मास वाला सेगमेंट है, मास वाला सेगमेंट बढ़ जाएगा। और इसे हम कहते हैं कि अगर पानी के अंदर दोनों की अपवर्ड फोर्स इक्वल है लेकिन gold की डेंसिटी ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं जो silver है, silver के, silver में मास ज़्यादा होगा। फिर से ध्यान से इस बात को समझिएगा। मैंने ये कहा कि डेंसिटी gold की ज़्यादा है, अच्छी बात है, mass upon volume, mass upon volume. अब यहाँ पर हमें मास का पता नहीं है, पर हमें यह पता है कि अपवर्ड फोर्स जो लग रहा है, अपवर्ड फोर्स वॉल्यूम के बेस पर लगेगा। और हमने देख लिया कि जो वॉल्यूम वाला अपवर्ड फोर्स है, वॉल्यूम वाला अपवर्ड फोर्स gold के लिए कम होगा क्योंकि वॉल्यूम gold का कम होगा, डेंसिटी ज़्यादा है तो, तो हमने यहाँ पर 10 रख दिया, यहाँ 20 रख दिया। लेकिन अगर अपवर्ड फोर्स दोनों में बराबर है तो हमें ये पता है कि उनके मास, उनके मास में कहीं ना कहीं एक रोल अदा करेंगे। और इसलिए हमने देखा कि अगर अपवर्ड फोर्स हमें 1 लेकर चलना है क्योंकि दोनों का इक्विवेलेंट है, तो दोनों 1 1 कब हो सकते हैं, जब इसका मास 1 हो जाए और इसका मास यहाँ पर ऐसी वैल्यू रखी जाए जो वन हो जाए। दोनों जब इक्विवेलेंट वन आएंगे तो हमने देखा कि gold का मास और silver का मास, तो silver का मास ज़्यादा है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा कि जो silver का पीस है वो जब एयर में आएगा तो उसका वेट ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि उसका मास ज़्यादा है, उसके अंदर मास ज़्यादा है। लॉजिक क्लियर हुआ? अगर कोई डाउट होता है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ ये जो सॉल्यूशन है, कुछ लोग इसको अपेरेंट के थ्रू भी, अपेरेंट का एक फॉर्मूला है अपेरेंट वेट का, उसके थ्रू भी इसे सॉल्व करेंगे, लेकिन वो इलेवेंथ क्लास की सिचुएशन है, तो कभी अगर ऐसा आ, सवाल आता है जो टेंथ क्लास तक की ही साइंस मांगता है तो निश्चित मानिए कि उसमें आपसे कॉमन सेंस की बात पूछी जा रही है। Thank you.